नमस्ते दोस्तों, आज की कहानी का नाम है स्वाद। बहू ने सासू माँ को रसोई से हटाते हुए कहा, अम्मा जी, आप यूँ रसोई में काम करना अच्छा नहीं लगता। कोई देखेगा तो क्या कहेगा? चार चार बहुएँ इनकी और ये फिर भी रसोई में खट रही हैं। आप तो बस खाट पर बैठकर हुक्म चलाती अच्छी लगती हैं। सासू माँ रसोई में डटे हुए बोली, ऐसा है बहू, अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कह देना, हमारी सासू माँ में बहुत दम है। हो हमें ही नहीं, तुमको भी पूरा खाना बनाकर खिला देंगी। क्या तुम चाहती हो कि हम समय से पहले ही अशक्त हो जाएं और मन का खा भी ना सकें? अरे, जब तक हाथ पैर चलते रहेंगे मैं रसोई में काम करती रहूँगी और तुम सबको अपने हाथों के स्वाद का जादू दिखाती रहूँगी। बहू भी कम ना थी, बोली, आप जो चाहेंगी कहेंगी वही हम पकाएंगे आपके सामने। जब आपसे सीख कर कुछ बनाएंगे तभी तो आपके हाथों का जादू पके हुए भोजन में ला पाएंगे। अगर आपको अपने बेटे की ज़ुबान पर जीवन भर उसकी माँ के हाथों का स्वाद बनाए रखना है तो हमारे भी हाथों में अपना जादू चला दीजिए। भला कोई तुमसे आज तक बातों में जीत सका है? कहते हुए सासू माँ बहू को भोजन में स्वाद जगाने के गुण सिखाने लगी। आज की वीडियो दोस्तों कैसी लगी? फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, धन्यवाद।